जय हिंद। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इकतालीस एफ की भर्ती जिसके अभी आपके PHYSICAL और रिटन एग्जाम की प्रोसेस स्टार्ट होने वाली थी, वो फ़िलहाल के लिए पोस्टपोन हो चुके हैं। तो अब इकतालीस एफ की भर्ती को लेकर आपके जितने भी डाउट आ रहे थे वो सब यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं। जैसे कि अब जो New Physical Date है, जो आपका न्यू EXAM DATE है, वो कब जारी होगा, भर्ती आपकी कैंसिल हुई है या फिर पोस्टपोन हुई है, क्या फॉर्म दोबारा अप्लाई होंगे, जिनका ADMIT CARD नहीं आया है उनको क्या करना है और जिनके आ चुके हैं उनके लिए आगे प्रोसेस क्या होगी। यहाँ पर एक चीज़ आपको और सुनने को मिल रही होगी जिसका इंडेक्स नंबर, रोल नंबर, ये क्या मसला है, इसके इम्पोर्टेंस कहाँ पर है, जितने भी आपका डाउट है एक तरह से बेटे की भर्ती से, वो सारे यहाँ पर हम पॉइंट वाइज डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं भर्ती कैंसिल हुई है या फिर पोस्टपोन हुई है। तो यहाँ पे देखिएगा, हमने आपका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो ओपन किया हुआ है और ये नोटिफिकेशन आप कहीं और से नहीं बल्कि इंडियन आर्मी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अब इस नोटिफिकेशन में आपको साफ-साफ ये चीज़ कही गई है कि cancellation of recruitment test as a plan against advertisement number zero one slash four one slash twenty twenty one. तो कहने का मतलब ये है कि आपकी जो प्रोसेस अभी फ़िलहाल कंडक्ट होने वाली थी ना, वो प्रोसेस कौन सी प्रोसेस है, आपकी PHYSICAL के प्लस में रिटन एग्जाम की, वो कैंसिल हुई है, आपकी पूरी भर्ती कैंसिल नहीं हुई है। और ये कैंसिल क्यों हुई है, यहाँ पे लिखा हुआ है कि in view of the restriction impose by district administration of Leh Ladakh UT as a intimated vide their letter number A disaster management. तो कहने का मतलब ये है कि आपका जिला प्रशासन है लेह लद्दाख का, उसके इंस्ट्रक्शन की वजह से, उनके आदेश की वजह से यहाँ पर कुछ ऐसे कारण रहे होंगे जिनकी वजह से आपकी भर्ती यहाँ पर पोस्टपोन करनी पड़ी है। तो भर्ती कैंसिल नहीं हुई है, ये बात फिर से आप नोट कर लीजिए। केवल आपकी जो प्रोसेस है ना वो आपकी फिलहाल के लिए पोस्टपोन कर दी गई है, जो कि आपकी कंडक्ट करवाई जाने वाली थी। तो यहाँ से आपका जो पहला डाउट था कि भर्ती कैंसिल या फिर पोस्टपोन, तो क्लियर हो चुका है। अब हम डिस्कस करते हैं कि आपकी जो New Physical Date है वो कब आएगी, क्या फॉर्म दोबारा से अप्लाई करने पड़ेंगे। तो देखिएगा, आपकी जब भर्ती कैंसिल नहीं हुई है तो यहाँ पर आपको जो फॉर्म है ना वो दोबारा से अप्लाई नहीं करने पड़ेंगे। तो अगर आपको फॉर्म दोबारा से अप्लाई नहीं करने हैं तो आपके जो ADMIT CARD है वो किस प्रकार से आएंगे। तो देखिएगा, जब आपने अपना फॉर्म अप्लाई किया था ना, तो वहाँ पर आपने उस फॉर्म के साथ केवल एक ही एनवेलप डाला था जिसमें आपका ADMIT CARD आपके घर पर आ चुका है। तो अब इकतालीस FAD के पास आपका दूसरा एनवेलप अवेलेबल नहीं है जिसमें वो आपको आपका ADMIT CARD भेज सके। तो अब ADMIT CARD किस प्रकार से आएंगे, तो ADMIT CARD देखिए एक बार।
तो एक कैंडिडेट हैं जिनका ADMIT CARD यहाँ पर हमने ओपन किया हुआ है, प्राइवेसी के लिए उनकी जो इन्फॉर्मेशन है हमने हाइड कर दी है। अब यहाँ पर आपको जो ADMIT CARD आएगा, जो भी आपकी New Physical Date होगी या फिर आपको जो PHYSICAL CENTRE होगा, आपका एग्जाम सेंटर होगा, वो सब आपका पता चलेगा किसके थ्रू। आपका जो इंडेक्स नंबर है, देखिए यहाँ पर राइट साइड में कॉर्नर में आपको दिया हुआ है इंडेक्स नंबर, ठीक है जी। यहाँ पर कौन कौन सी चीज़ें हैं, M T S slash A W S slash आपका रोल नंबर। तो यहाँ पर एम टी एस आपकी पोस्ट का नाम है, उसके बाद ए डब्ल्यू एस आपकी कैटेगरी का नाम है और फिर स्लैश आपका जो एग्जाम में आपका रोल नंबर है वो यहाँ पर आपको दिखाया गया है। तो यहाँ पे अगर बात करें, अब आपके पास ADMIT CARD नहीं पहुँचा है तो देखिए कोई दिक्कत नहीं है, अभी भी आपके जो ADMIT CARD है वो आ रहे हैं। और अगर आपका ADMIT CARD नहीं आया है तो वेट कीजिए, ADMIT CARD सभी के रिलीज हो चुके हैं, धीरे धीरे आपके जो ADMIT CARD हैं पहुँच जाएंगे। और अगर आपका ADMIT CARD डिस्पैच दिखा रहा है ना तो भी आपका ADMIT CARD आएगा, बिल्कुल 101% आएगा, इसके बारे में आपको टेंशन नहीं लेनी है। तो आपको जो ADMIT CARD है, जब तक आपका PHYSICAL नहीं हो जाता दोबारा से, जब तक आपका एग्जाम कंडक्ट नहीं हो जाता है, जब तक आपका नया शेड्यूल नहीं आ जाता है, आपके पास जो ADMIT CARD अभी आया है ना वो बिल्कुल संभाल के रखिएगा। अगर आपका ये ADMIT CARD गुम हो जाता है या फिर ख़राब हो जाता है तो आपको दिक्कत आ सकती है, क्योंकि यहाँ पर अब जो नई PHYSICAL DATE आएगी, जो नई PHYSICAL वेन्यू आएगा, वो सब आपका इंडेक्स नंबर के थ्रू आएगा। इंडेक्स नंबर का मतलब क्या है कि यहाँ पर जो भी जैसे कम मान लीजिए इनके जो PHYSICAL है, इनके ADMIT CARD में कौन सी डेट दी गई है, नीचे देखिएगा 17 अक्टूबर 2021 इनकी डेट दी गई है। तो अब जब आपका नया शेड्यूल जारी होगा उसमें क्या कर दिया जाएगा कि यहाँ पर आपका इंडेक्स नंबर ये है और आपकी PHYSICAL कब थी, 17 अक्टूबर को। तो अब इस इंडेक्स नंबर वाले जो कैंडिडेट हैं उनकी PHYSICAL 17 अक्टूबर की बजाय जिस भी मंथ में होने वाली है उस मंथ की डेट आपको बता दी जाएगी। मेरी बात आप समझ रहे होंगे ना कि जो भी आपकी अब डेट है ना, उस डेट को आपकी न्यू डेट में जिस मंथ में आपकी PHYSICAL होगी या फिर एग्जाम होगा, तो इस मंथ की डेट को आपकी न्यू मंथ की डेट में कन्वर्ट कर दिया जाएगा। तो इस प्रकार से आपको जो PHYSICAL है, आपको जो एग्जाम है उसकी जानकारी मिलेगी और ADMIT CARD दोबारा से नहीं आएंगे। जिनके भी ADMIT CARD आ चुके हैं उनके ADMIT CARD बस आपके आने वाले हैं। इसके अलावा अगर बात करें New Admit Card की तो वो आपके नहीं भेजे जाएंगे। जब भी आपका नया शेड्यूल जारी होगा तो वहाँ पर जो पुराने ADMIT CARD हैं उनके हिसाब से आपको बुलाया जाएगा। ये चीज़ आप नोट कर लीजिएगा। तो आपको जो अपना ADMIT CARD है बिल्कुल अच्छे से संभाल कर रखना है। अब बात करते हैं कि आपको जो New Physical Date है वो कब तक आएगी। तो यहाँ पे देखिए, जो भी कैंडिडेट हमारे साथ स्टार्टिंग से जुड़े हुए हैं, जब आपके एक तरह से बेटे की भर्ती आई थी ना, तब से आपको हम रेगुलर इन्फॉर्मेशन देते आ रहे हैं और आप हमारे चैनल पर जाकर वीडियो चेक कर सकते हैं। जो भी इन्फॉर्मेशन आपको हमने अब तक प्रोवाइड की है बिल्कुल एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की है और अब भी आपको हम बिल्कुल एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन ही बता रहे हैं, ऑफिशियल नहीं है, लेकिन जो जानकारी हमें मिली है वो बिल्कुल ऑफिशियली आप लोग मान सकते हैं। तो आपकी जो New Physical होने वाली है वो देखिएगा 50% चांस है दिसंबर में। कितने चांस है? 50% चांस है दिसंबर में, लेकिन आपके 99.99% चांस है आपके मार्च के लास्ट या फिर अप्रैल के फर्स्ट वीक में साल 2022 में कि आपकी जो New Physical है वो या तो आपके मार्च के लास्ट में या फिर आपकी अप्रैल के फर्स्ट वीक में 2022 में आपकी कंडक्ट हो सकती है। दिसंबर में चांस है लेकिन ओनली 50% चांस है, होगी या फिर नहीं होगी कंफर्म नहीं है, लेकिन जो मोस्टली चांस है आपके वो अप्रैल 2022 के बन रहे हैं। तो इस डेट तक आपकी जो New Physical Date है फिर EXAM DATE है वो आपकी पता चल जाएगी। और जो भी आपकी EXAM DATE होगी, PHYSICAL DATE होगी, वो किस प्रकार से पता चलेगी, ADMIT CARD किस प्रकार से आने वाले हैं, वो सारी बातें आपको हमने अभी अभी डिस्कस कर ली हैं। अब यहाँ पे देखिएगा जो आपकी एक और सबसे बड़ा डाउट है PHYSICAL और EXAM CENTRE का, तो ये भी आपको जो अपडेट है हम ऑफिशियल तो देखिए यहाँ पे अभी अवेलेबल नहीं है, लेकिन ऑफिशियल ही आप लोग मान सकते हैं क्योंकि जो भी जानकारी आप लोग जानते हैं हम आपको बिल्कुल कंफर्म होने के बाद ही प्रोवाइड करवाते हैं। तो अभी आपके जो PHYSICAL होने वाले हैं ना, या फिर जो भी आपका रिटन एग्जाम होने वाला है, वो सभी के सभी आपके लेह लद्दाख में नहीं होंगे, जो कि एक तरह से में पहले होने वाले थे करू लेह में, वहाँ पर नहीं होंगे। अब आपके कुछ और सेंटर बनेंगे, कुछ और PHYSICAL के लिए एग्जाम के लिए सेंटर बनेंगे। वो कहाँ कहाँ पर बन सकते हैं, तो देखिएगा वो आपके उधमपुर, उधमपुर कहाँ पर है, जम्मू में। तो जम्मू में, उधमपुर में और सिकंदराबाद में, इन तीन जगहों पर आपके नए एग्जाम सेंटर बन सकते हैं। वैसे 90% ज़्यादा पॉसिबिलिटी है जम्मू में होने की। जम्मू में आपके जितने ज़्यादा सेंटर बन सकते हैं उतने ज़्यादा बनाए जाएँगे। और अगर फिर भी 41 FAD को लगता है कि और सेंटर बनाने की ज़रूरत है तो वो सेंटर कहाँ पर बनाए जाएँगे, या तो सिकंदराबाद और फिर उधमपुर में। तो इन तीन जगहों पर आपके चांस हैं, मोस्टली 90% चांस है जम्मू के। उसके बाद अगर और पॉसिबिलिटी संभव लगती है आपको एक तरह से FAD को, तो वो आपके और सेंटर बना सकती है सिकंदराबाद और उधमपुर में। तो PHYSICAL के लिए, रिटन एग्जाम के लिए आपके और सेंटर बनेंगे, ये बात नोट कर लीजिए। और आपको हमारी बात कितनी सही है ये आने वाले टाइम में पता चल जाएगा। जब आपकी भर्ती कैंसिल हुई थी ना, तो सबसे पहले आपको हमने नोटिस दिखाया था, और तब बहुत से ऐसे कैंडिडेट हैं जिन्होंने ये कहा था कि आपकी भर्ती की जो जानकारी हमने दी है कैंसिलेशन की वो बिल्कुल सही नहीं है। बाद में आपको पता चल भी गया होगा। तो इसी प्रकार से जो जानकारी अब आपको हम बता रहे हैं वही बिल्कुल आपको सही, बिल्कुल एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन आपको हम प्रोवाइड करवा रहे हैं कि आपके जो New Physical Centre हैं, जो एग्जाम सेंटर है, वो अब करू लेह के अलावा और भी जगह पर बनने वाले हैं, जिसमें जम्मू, सिकंदराबाद, उधमपुर सेंटर आपके शामिल हैं। अब यहाँ पर कुछ और ऐसे कैंडिडेट हैं जिनके डाउट आ रहे थे कि उनकी एज निकल गई है। एज का क्या मतलब है कि जब आपकी भर्ती आई थी तो उन्होंने फॉर्म अप्लाई किया था, और फॉर्म अप्लाई करने के बाद कुछ ऐसे कैंडिडेट हैं जो ओवरेज हो चुके हैं। कब? अक्टूबर के बाद, यानी कि अक्टूबर में उनकी PHYSICAL थी लेकिन वो तो पोस्टपोन हो चुकी है। तो कुछ ऐसे कैंडिडेट हैं जिनकी एज निकल चुकी है। तो देखिएगा, जब आपने फॉर्म फिल किया था और फॉर्म फिल करने पर आपकी जो एप्लीकेशन रिसिप्ट होने के लास्ट डेट थी ना, अगर उस टाइम तक आपकी जो भी एज है, जिस भी पोस्ट की, जिस भी कैटेगरी की, अगर वो एज आप फुलफिल करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है।
चाहे आपकी जो भर्ती है वो एक साल बाद में हो, एक महीने बाद में हो, फिर एक दिन बाद में हो, आपकी एज जितनी बढ़ती है कोई दिक्कत नहीं है। आपकी एज जो है जिस दिन आपने फॉर्म अप्लाई किया था और उस दिन के अनुसार ही आपकी जो एज है वो काउंट की गई है। और अगर आपका ADMIT CARD आ चुका है तो आपकी एज बिल्कुल कन्फर्म है, बिल्कुल सही है, आपको एज के बारे में कोई टेंशन नहीं लेनी है। ठीक है जी। तो देखिए जितने भी आपके डाउट आ रहे थे इकतालीस एफईटी की भर्ती के, वो सब यहाँ पर हमने डिस्कस कर लिए हैं। आपकी PHYSICAL DATE वगैरह, भर्ती कैंसिल या फिर पोस्टपोन, क्या फॉर्म दोबारा अप्लाई करने होंगे, इंडेक्स नंबर, ADMIT CARD आया है या फिर नहीं आया है, न्यू ADMIT CARD, आपके जितने भी डाउट थे वो सब यहाँ पर हमने बिल्कुल पॉइंट वाइज डिटेल में डिस्कस कर लिए, बिल्कुल ऑफिशियल डाटा के साथ। तो उम्मीद करते जानकारी अच्छी लगी होगी। आगे अगर आपकी कोई भी अपडेट आती है या फिर आपका कोई अदर डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में ले सकते हैं। हमारी जितनी कोशिश रहती है वो बिल्कुल आपकी यही रहती है कि आपके हर एक डाउट को हम बिल्कुल डिटेल में आपको क्लियर करके बताएं। तो जुड़े रहिएगा और आगे के अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जुड़े रहिए। Thanks for watching, keep supporting. जय हिंद।